तो आज हम डिस्कॉस करने वाले हैं यूसी सी मिन्स यूनिफॉर्म सिविल कोड बहुत इंट्रेस्टिंग टॉपिक है बढ़निंग टॉपिंग है आप ने नियूज में देखा होगा लगाता टीवी डिमीट में देखा होगा तो इसके लिए टॉपिक लेके आए हैं उसके करते हैं कि इसके जरूरत क्या है इंडियन कॉन्टेक्स में लेखे और उसके प्रोज और कौन समझेंगे कि इसकी अच्छाई क्या है बुराईया क्या है सुप्रिंग कोड का जज्ज्मेंट समझेंगे कि सुप्रिंग कोड आकि इसके बढ़ इनका क्या व्यूग है और इस सब्सक्राइब करते हैं तो पहले जैसे नाम करते हैं कि यूशी सी स्थैंड ऐकी यूनिफॉर्म सभील कोर मत्ब एसा उसकी वंता है तो कौन उसकी लिए है जैसे कि आप देखा होगा कि कोई विए अगर किसी टाइप की गल्दी करता है तो कानून उसके लिए सेम है जैसे कि IPC की इतने साइज सेक्षन है अगर आपने चोड़ी की डखेदी की या डिफेंट डिफेंट टाइप की चीज़े आपने ओफेंस की है तो चाहे आप हिंदू हो मुस्लिम हो शिख हो इसाई हो फरक कि अलग अलग प्रस्नल लॉज है उसके बेश पे वह गवर्ण होती है तो इसको बेश पे उसको लेकर बहुत सारे डिबेट चलने हारी है कि क्या हो लोग को हम एक सिंगल कामन में नहीं ला सकते क्या और अगर लाए जा सकता है तो उसका बेश कैसे हो इसको तैयार कैसे हो तो उसको लेकर लगातार डिबेट चलने है जैसा कि आपको पता है कि गोवर्मेंट जो है वो यूसी सी ड्राफ कर रही है और कड़ चुकी है तो उसको लेकर बहुत सा लोग ऑब्जेक्शन है कि ट्राइवल पीपल के उपर क्या इंपेक्ट परेगा नॉर्थ इस वाले के साप रहे है कि यह का इसके पीशन है और इसका इसका हिस्ट्री किया है और क्या यह कभी लाया गया था यह सुप्रिम कोड ने कभी और भी डिरेक्शन दिये थे क्या को यूसी सी लगान तो उस वेसे हम डिसकर्स करते हैं तो हम एक पहले ये समझेंगे कि यूची कहीं पर कवर है क्या तो यह जो है इंसरींड है आर्टिकल 44 की अंदर में अब यह आर्टिकल 44 ऑफ दी कॉंस्ट्यूशन है यह तो आर्टिकल 44 यह कहता है कि इस्टेट के पास पावर है और इस्टेट को एक टाइप का पावर है कि अगर इस टाइप की कानून लाना चाहते है तो वो जाएं सोसाइटी के अंदर में अलग-अलग करें और उनका व्यू समझें और उसके बाद जाके एक ऐसा ड्राफ्ट करें जिसमें उनकी भी सहमती हो ठीक है अफकोर्स एस्टेट कर सकता है और यह पार्ट ऑफ डीपीएसपी है डार्टिप्रिस्पल पर स्टेट पॉलिसी है जैसे कि आपको पता है कि पार्ट ने रिखायूा पर समाने डीपीएसपी कि आपकार उसकी फूइद क्âu रह monumental Rights की बात करते है और इसमें आपको स्टेट में आपकोर्स एक आपकोल पर रीककary स्ट आपक्के क्रक्राप करते है पार्ट पार्ट कर्सको जह्में ने अमें अचाने में क्या घ्रिप पक्लाट उ तो UCC को लेके लोग उसके लिए एक chaos हो रहे है, कि आखिर UCC आएगा तो होगा क्या, ठीक है, तो एक अलग-अलग भ्रांतिया पहला ही जा रही है, कि अगर इससे आने से यह हो जाएगा, या फिर जो भी उनके concern है, ठीक है, अगर हम उसको इस तरीके समझें कि उनको concern क्या है तो हम पहले उनको उस तरीके से समझेंगे और फिर हम discuss करेंगे कि उसके favor में क्या है, पहले हम उसका कौन समझेंगे, कि हम उसके against समझेंगे, कि उसमें है क्या, तो पहला यह है कि violation of article 25 और article 29 है, कुछ लोगों कैसा कहना है, और बहुत साज लोग debate कर रहे है कि यह article 25 जो है, समझेंगे, आर्टिकल 29 जो है, वो उसका violation है, ठीक है, आर्टिकल 25 में क्या है, propagation है, concerns है, यह सब चीजेंगे, तो वो आप देखें कि आर्टिकल 25 का और आर्टिकल 29 का violation कह रहे हैंगे, लोग कि आर्टिकल 25 और आर्टिकल 29 का violation, यूशी सी लाने से यह होगा, freedom of religion expressions है, propagation है, यह सब चीजें उसमें होगी, आर्टिकल 29 का भी कह रहे है, दूसरा यह कह रहे है, अगर यूशी सी लाता है, तो हर religion के जो अपने प्रस्नल लाउज है, वो खतम हो जाएंगे, वो खतम हो जाएंगे, जैसे कि adoption का का काम हो, ठीक है, और succession का का काम हो, ठीक है, तो वो खतम हो हो जाएगी, वो नालिफाई हो जाएगा, तो दूसरा इनका concern यह है, तीसरा concern है कि disturb law and order problem, peace and public tranquility, यह अभी मैंने आपको बताया है कि DMK के जो चीफ मिनिस्टर है, स्टैलिन, वो यह कह रहे हैं कि अगर आप UCC लाते हैं, तो जो public order है, law and order की problem create होगी, public tranquility disturbed होगी, ठीक है, तो एक aim होने यह भी region दिया है, चौन्था दिया है कि constitution gave power to state to draft UCC, ठीक है, कुछ जो है, वो उनको कुछ लोग उनका कहना यह है कि constitution जो है, वो article 44 के अदर state को यह power देती है, government, central government को बना रही है, ऐसा कानू, और पांचवा इन्हों ने जो दिया है कि 21st law commission की report जो है, वो government को, UCC के favor में नहीं दिया था, against में दिया था, तो 21st law commission का report भी government को यह advice करता है, कि UCC ना लाएं, तो यह कुछ इनके point है, जो इनके against में लगाता है, पेपर में cover किया जा रहा था, तो मैंने सोचा, आपको यह बताओ, ठीक है, अब मुझे यह आपको इसके against है, तो कुछ हमको आपके favor में चीज़े समझानी पड़ेंगी, कि इनके favor में क्या बाते हो रही है, और एक तनकूंड करेंगे, आप लोग समझेंगे, आप लोग understand करेंगे, जो सुसाइटी में जाके कि इसको लाने की क्या ज़रूरत है, अगर लाया जाए तो किस तरीके से लाया जाए, अग सुप्रिम कोट क्या कहती है, लोगों का क्या सोचला है, उसके बारे हम डिसक्स करते हैं, पहला point में अगर आपने नहीं पढ़ा होगा तो मैं बता आद रहा हूँ को उसमें CRPC अंडर सेक्शन 125 जो है, वो maintenance की बात करता है, कि आपको अगर आपके पती ने आपको divorce दे दिया है, तो आप maintenance किस तरीके से डिमांड कर सकते हैं, तो साहवानों का केस हो था, इस केस में पार्लि चंचुजी के फादर थे, और उन्होंने लिखा था, बहुत अच्छा लाइन लिखाता है, मैं पढ़के बताता हूँ आपको, एक common civil code, help the cause of nation integrations, उनका कहना था कि अगर हम एक common UCC लाते हैं, तो जो इंट्रिगेशन, जो देश की अलग-अलग लोग है, जिनके हमारा दोस् to law which have conflicting ideology, हमारे जो संबिधान में, हमारे देश में अलग-अलग ideology के लोग रहते हैं, चाहे हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिख हो, अलग हो, ठीक है, इस type के लोगों की, इनके ideology भी अलग है, अगर हम इनको integrate नहीं करेंगे, तो एक ideology में आएंगे नहीं, fit नहीं बैठेंगे, सब अपने अपने बारे में सोचेंगे, तो उस समय इन्हों में ये recommendation किया था, कि हमें एक UCC type की चीजे लानी पड़ेगी, जिनको जैसे हम IPC से govern हो रहे हैं, सारे लोग, वैसे UCC से govern हो, पर ऐसा हुआ नहीं था, जब वो discussion लेके आये थे, तो उसके बाद पूरे देश में उसको पलट दिया, और उन्होंने किया कि government जो था, overturned the साहवानों के decision को change कर दिया, उन्होंने बोला कि उन्होंने एक Act लेके आया है, जिसका नाम था Muslim Woman Right to Protection on Divorce Act, और ये 1986 की बात है, 1985 में साहवानों का case आता है, Supreme Court का judgment आता है, और maintenance दिया जाता है उनको, उसके बाद UCC के ये एक draft बोल एक तयार करने के लिए बोला जाता है, लेकिन उसी के बाद इन्होंने Muslim Act 1986 लेके आगे, उसका consequence क्या हुआ, उसका consequence हुआ कि उन्होंने क्या है, curtail the right of Muslim Movement maintenance under section 125 of CRPC, having said that Supreme Court merely made an observation, अब government का कहना था कि Supreme Court ने के वाल एक observation किया है, Supreme Court ने कोई direction नहीं दिया कि आप UCC ल उन्होंने 125, section 125 CRPC के अंदर मैंने जो maintenance का provision decide किया था, उनको उन्होंने हटा दिया, for enacting the UCC, so not binding on the government or the parliament, तो government के उपर binding भी नहीं है, ऐसा करके उन्होंने government ने बोला, and that there should be no interference with the personal law, unless the demand comes from within, और government ने ये किया कि ये ऐसी चीज़े नहीं होनी चाहिए, कि आप आगे से आके, ठोप दो, वह लेकि जब तक people वहां का accept ना करे, तब तक आप इस टाइब की चीज़े ना लो, तो ये राजीव गांधी की सरकार में चीज़े हुई, ठीक है, तो आप लोग का पूरा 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 जो है chronology आपको समझ में आ गया होगा, UCC क कि 1985-1986 में क्या हुआ था, अब हम ये बात करते हैं, एक शाहवानों केस हो गया, एक दूसरा केस है सारला मुदगल वर्सिस यूनियन ऑफ इंडिया, बहुत इंटरस्टिंग केस है ये भी, इसमें क्या है, एक हिंदू हस्वेंट रहता है, और वो क्या करता है, और वो मुस रिलिजन एक्सेप्ट कर लिया, तो क्या आप दूसरा मैरिज क्योंकि आप तो आपका उसमें चेंज ही हो गया, तो क्या आप दूसरा मैरिज कर सकते हैं, क्या आप स्लमनाइज कर सकते हैं, तो कोड उसके मामले में भी कुछ बहुत किलिर स्टेटमेंट दिया था, कि कोड ह तेक टाइवोज फर्स उनने बोला था कि आपको पहले डाइवोज लेना पडेगा ठीक है हिंदू मुमें से आपको डाइवोज लेना पडेगा अंडर लिए ऑगर फिर से आप दूसरा साधी करते हो तो यह ऑफेंस होगा और भी ऑफेंस कौन सा ऑफेंस सेक्शन 494 उसके अं में 495 पंदर ओफेंस हो जाएगा तो आप अगर करना चाहते हो सेकेंड मेरेश तो आपको पहले वाले से डाइवोज लेना परेगा और यह कोट का जज्जमेंट था अब एक चीज और आती है कि बहुत सारे लोग डिसकर्स कर रहे हैं बताभी रे पेपर वाली लगातार च समछते हैं सेक्लोर का मतलब होता है कि स्टेटव के वपर कया मतलब है तो इसके बारे में हम देखते हैं कि अगर हम UCC लाते हैं तो सेक्रोलिजम के उपर क्या इंपक्ट पड़ेगा इंडियन कॉंटेक्स की बात कर रहे हैं तो हम यह देखते हैं कि तो इसका मतलब यह है कि स्टेट का हमेशा काम है वह इसके बीच में नहीं जाता है हमारी क्या आस्था है क्या स्रदा है हम हिंदू है तो हम भगवान को पूछते हैं को शिक है तो गुरुद्वारा जाते हैं स्टेट को उससे मतलब नहीं है कि आपका प्रस्नल फीलिंग और गॉड के साथ आपका क्या क्नेक्शन है स्टेट का काम है कि आप मैं टू मैं देखो नॉट मैं विद गॉड देखो ठीक है और इसके उपर बहुत अच्छा जज्ज्मेंट है स्टेट को श्रीं विद गॉट अच्छी चीज़ी लिखते हैं पर इंडिजन दो है वह एक इंडिविजल फेट है फेट पर डिपेंड करता है यह उनका मैटर है चीक है यह हमारा इंटरनल फेथ है जो हमारे डिलेजर नहीं इंटरनल फेथ है तो सेक्रोजन एक्टिविटी जो है वो लौ से गवर्ण किया जा सकता है ठीक है कैसे कि मालों कि सपोज है कि हमारे आर्टिकल के अंदर में आर्टिकल पत्चीस से लेके अर्टाइस उन्तिस पढ़ेंगे उसमें सब में जो है वो एक्सेप्शन दिया हुगा है इसे पॉब्लिक मॉरालिटी हो गयी है अगर अगर यह चीजे कहीं पर खड़ाब है तो इसे उसमें इंटरफेर कर सकती है जा सकती है आपको समझा सकती है आपको डारेक्शन दे सकती है कि आपको ऐसे चीजे करनी है कि जिससे हल्थ कर नुफसान नहों पॉब्लिक मॉरालेटी इस्टर्ब नहों तो यह एक्सेप्शन है आर्टिकल 25-28-39 के बीच में तो स्टेट तिरिफ से एक साइड है और एक साइड डिलीजन है, तरहब्सक्राइब प argent कि इसे साइड जो है वो और जो है सटेट और डिलीजन दोनों बिल्कुल अलग-अलग है, ठीक है भी से ह में समयत एक स्टेट थे सवस्थे वह एक समय इंडिया में इंडिया में अभी जो है हम डेवल हो रहे हैं तो अभी भी इस्टेट जो है वह अलग है वह पॉजिटिव सेक्रोजम है आके सरकार इसमें इन्वाल्ट किया जा सकता है कि इंडिया राट कि आप Humden आप को समझें कि जरूरत है कि अगैप में और तर स्वााइब का या फिर अदम केस आओज है में ठीक है उनको अलग-अलग से ट्रीट किया जाता है एक और भी चीजें हैं जो समझने वाले हैं अगर आप लोग बात करते हैं कि इसमें एक्वैलिटी की बात करते हैं जैसे हिंदू वोमें वर्सेज मुस्लिम मुमें ठीक है तो हिंदू में हिंदी वोमें को क्या अधिका चीजें ठीक है जिस पर वोग भी चानुन हो सब्को एक आइद से दर्पल से देखा जाए तो सरकार यह करने के कोशिश कर रही हैं और यह मैंने आपको बता कि यह समझा दिया थी कि अगर यह चीज लाना भी है तो हम लोगों को मौका देना पड़ेगा उनके फीडबेक लेंगे समझेंगे कि अगर यह लाने से क्या हो सकते हैं उनके अगर यह लाए जाए तो इस इस वाल फो फो यूद्ट को वाचि वाचि मैं वाचि मैं वीडियो और आप अपसाये इस को लाइक सब्सक्राइब और बेल बटन दवान और आगे से आगे बढ़ा हैं थैंक्यू तो मुझ